हेलो बच्चों, हम सब जानते हैं कि dipole को uniform electric field में रखने से उसे टॉर्क फील होता है और non uniform electric field में रखने से नेट फोर्स फील होता है। चलिए देखते हैं कि ये फोर्स का कैलकुलेशन कैसे करते हैं और क्यों एक्ट होता है। चलिए। सो डियर स्टूडेंट्स, हम सब जानते हैं कि uniform electric field lines जो होती है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज से निकलती है और नेगेटिव चार्ज पर जाती है, ठीक है। अच्छा, और uniform electric field का मैग्नीट्यूड हर पॉइंट पर सेम रहता है। जैसे आप यहाँ पर अगर बताना चाहो तो यहाँ पर जो electric field lines होगी वही यहाँ पर होगी, वही इंटेंसिटी यहाँ पर होगी, वही इंटेंसिटी यहाँ पर होगी। मतलब आप कहीं पर भी अगर कोई चार्ज रखते हो तो उसे एक्सपीरियंस होने वाला जो फोर्स है वो सेम रहेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम dipole को पुट करेंगे। बच्चों यहाँ पर जैसे हम एक dipole लेकर आए तो आप सभी जानते हो कि dipole के पास एक पॉजिटिव चार्ज होता है, एक नेगेटिव चार्ज होता है और बीच का जो डिस्टेंस होता है वो नॉन कंडक्टिंग मीडियम होता है। तो बच्चों यहाँ पर क्योंकि चार्जेस के मैग्नीट्यूड सेम है, electric field का मैग्नीट्यूड भी सेम है, तो फोर्स जो लगेगा वो भी सेम लगेगा, दोनों को इक्वल मैग्नीट्यूड का फोर्स लगेगा। बट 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 सिंस यहाँ पर जो आप एंगल देख रहे हो बच्चों, angle between electric field lines and dipole moment is 90 degree. तो क्योंकि ये फोर्स F1 और F2 के बीच में बहुत डिस्टेंस है, क्लियरेंस है, तो ऑब्वियस सी बात है ये एक कपल की तरह एक्ट करता है। और हम सभी जानते हैं, आप देख सकते हो एनिमेशन में, ऐसे फोर्सेस हमेशा टर्निंग प्रोड्यूस करते हैं, एक टॉर्क प्रोड्यूस करते हैं। सिमिलरली जैसे हम बॉटल का ढक्कन खोलते हैं तो इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्सेस जो टर्निंग प्रोड्यूस करते हैं ढक्कन का, तो इसी वजह से बच्चों यहाँ पर हमें रोटेशन देखने को मिलता है। और ये टॉर्क का फॉर्मूला हम बहुत आसानी से डिराइव करते हैं। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर क्योंकि torque acting on a dipole हम लोग करने वाले हैं तो उसके लिए दो चीज़ें होनी ज़रूरी है बच्चों। टॉर्क का फॉर्मूला है tau is equals to R cross F. R is nothing but perpendicular distance between two forces and F is a magnitude of any one force. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं बच्चों कि perpendicular distance between the line of action, अगर हम देखा जाए line of action of this force, ये फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन और ये फोर्स का लाइन ऑफ एक्शन के बीच का ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमें चाहिए, ये हमारा आर है और कोई भी एक फोर्स हम लगाएँगे, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर क्योंकि ये फोर्स हम जानते हैं कितना होगा, F is equals to Q E होता है, है ना, क्योंकि electric field की वैल्यू हमारे पास एज ई है और Q किसी एक चार्ज को हम कह देंगे। अच्छा बच्चों, इनके बीच का डिस्टेंस हम हमेशा टू ए से देते हैं, यस और नो। और theta is nothing but angle between electric field line vector and dipole moment vector. Dipole moment का वेक्टर जो होता है वो हमेशा माइनस साइन से प्लस साइन की तरफ होता है, जैसा हमने प्रीवियस वीडियो में देखा था। एंड ये जो एंगल है वो थीटा है, तो हम सभी बहुत अच्छे से जानते हैं बच्चों कि ये जो डिस्टेंस होगा वो क्या होगा, टू ए का कॉस कंपोनेंट होगा, it is sorry two A का साइन कंपोनेंट होगा, टू ए साइन थीटा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बच्चों, एक टर्निंग मैकेनिज्म प्रोड्यूस करने के लिए जो चीज़ें ज़रूरी थी वो सेटिस्फाई होते हुए दिख रही है। जैसे एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस ज़रूरी होता है और दो फोर्स ज़रूरी होते हैं, है ना, तब जाकर टर्निंग मैकेनिज्म प्रोड्यूस होता है। तो बच्चों फोर्स भी हमारे पास है क्यू इंटू ई, एंड हमारे पास डिस्टेंस भी है टू ए साइन थीटा, है ना। तो फोर्स टॉर्क का फॉर्मूला है, so torque is equivalent to, torque is given by R into F, क्योंकि R cross F, R F sine theta होता है, इनके बीच का एंगल 90 डिग्री है, तो वो जो साइन 90 होता है वो 1 हो जाएगा, तो सिर्फ आर इंटू एफ रहेगा। और आर हमारा जो है वो टू ए साइन थीटा है एंड एफ जो है वो हमारा क्यू ई है, तो हम यहाँ पर इसे कह सकते हैं two A into Q into E into sine theta, and that is equals to two A into Q. Remember it is dipole moment P vector, that is two A into Q. So we can say that it is P E sine theta, right. अच्छा, पी ई साइन थीटा, इससे हम कह सकते हैं vector relation P cross E, क्योंकि हम सभी जानते हैं बहुत अच्छे से कि ए क्रॉस बी अगर दो वेक्टर्स है, दो वेक्टर्स का मल्टीप्लिकेशन होता है, तभी आंसर में आपको साइन थीटा देखने को मिलता है, जहां पर थीटा दोनों वेक्टर के बीच का डायरेक्शन होता है। बच्चों ये टॉर्क मैक्सिमम कब होता है? जब dipole electric field में ऐसे है तो ये डिस्टेंस मैक्सिमम होगा और तब टॉर्क मैक्सिमम होगा, ठीक है। यहाँ पर फोर्स लगेगा, यहाँ पर फोर्स लगेगा, डिस्टेंस मैक्सिमम होगा। अगर आपका dipole ऐसे है तो आप देख सकते हो ये जो डिस्टेंस है वो कम हो जाता है। तो यहाँ पर मैं सारे केसेस आपको बता रहा हूँ। फर्स्ट केस जो है जिसमें आपका dipole कुछ इस तरह से है, राइट। सेकेंड केस जो है उसको मैं इसी dipole को पेस्ट करूँगा और कुछ एंगल पे रखूँगा, ठीक है, और इसी dipole को मैं वापस पेस्ट करूँगा, उसको इस एंगल पे रखूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों कि एंगल्स चेंज हो रहे हैं, है ना। यहाँ पर electric field अगर इस डायरेक्शन में है, electric field अगर इस डायरेक्शन में है, electric field अगर इस डायरेक्शन में है, फाइन। तो आप देख सकते हो अगर ये dipole मोमेंट है तो इसका dipole मोमेंट वेक्टर पी यहाँ पर होगा, इसका dipole मोमेंट वेक्टर पी ऐसे होगा, इसका dipole मोमेंट वेक्टर पी ऐसे होगा। तो यहाँ पर जो आपका थीटा है वो बच्चों 90 डिग्री हो जाएगा। यहाँ पर थीटा है वो 0 और 90 डिग्री के बीच में होगा और यहाँ पर जो थीटा है वो आपका 0 डिग्री हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर आपका टॉर्क बिल्कुल 0 हो जाता है। मतलब अगर आपका dipole ऐसे पड़ा हुआ है तो इस पे और इस पे इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्स लगता है और ये हिलेगा नहीं, motion नहीं करेगा, क्योंकि मैंने कहा था electric field में सभी पॉइंट पर सेम electric field का मैग्नीट्यूड होता है। तो अगर कोई भी एक चार्ज आपने रख दिया तो उसको एक्सपीरियंस होने वाला फोर्स और दूसरे चार्ज को एक्सपीरियंस होने वाला फोर्स सेम रहता है। इसकी वजह से नेट फोर्स हमेशा ज़ीरो होता है। याद रखना, ये मैं नोट करके लिख रहा हूँ, note down it that in a uniform electric field, in a uniform electric field net force on a dipole is always zero, कोई फोर्स नहीं लगता है। फाइन, ओके बच्चों, सो ये हमने देख लिया। और यहाँ पर जो फोर्स होता है, यहाँ पर जो टॉर्क होता है वो टाउ मैक्सिमम होगा, ठीक है, और यहाँ पर कुछ भी एक टाउ लगेगा और यहाँ पर ज़ीरो लगेगा, ठीक है। समझ में आ गया बच्चों। चलिए अब हम अगर non uniform field में डालेंगे तो क्या होगा, चलिए देखते हैं। Let us see behaviour of dipole in a non uniform electric field. बच्चों ये non uniform electric field है और हम सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि electric field वेक्टर्स जो है वो ऐसे जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं, ऐसे जा रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो electric field थोड़ी कैसी है, कंजस्टेड है, मतलब यहाँ पर इंटेंसिटी ज़्यादा है। और इस एरिया के अंदर जो electric field है वो इतनी कंजस्टेड नहीं है, फ्री है, तो यहाँ पर इंटेंसिटी क्या हो जाती है बच्चों, कम हो जाती है। अगर मैं यहाँ पर कोई dipole लेकर आता हूँ, ठीक है, तो उसे कैसा फोर्सेस लगेगा, तो आप देख सकते हो इसका जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस है, है ना, वो कम है, तो उस पर फोर्स बहुत ज़्यादा लगेगा। और इसका जो डिस्टेंस है बहुत ज़्यादा है, तो उस पर फोर्स बहुत कम लगेगा, है ना। और आप देख सकते हो क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है तो पॉजिटिव को रिपेल करेगा, है ना, और ये नेगेटिव चार्ज है उसको अट्रैक्ट करेगा, बहुत ज़ोर से अट्रैक्ट करेगा, है ना। तो आइए चलिए देखते हैं कि किस तरह से फोर्सेस लगेंगे। वन टू थ्री रेडी। सो बड़ा फोर्स छोटा फोर्स, motion देख रहे हो कैसा हो रहा है, फोर्स इंक्रीज हुआ, इंक्रीज हुआ, इंक्रीज हुआ, जैसे पास जाएगा फोर्स और इंक्रीज होगा, है ना। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि it is moving from weak electric field to the strong electric field. कहाँ जा रहा है वो, वीक electric field से स्ट्रॉन्ग electric field की तरफ motion कर रहा है। और हाँ, क्योंकि ये पॉजिटिव था, यहाँ पर ये electric field lines पॉजिटिव थी, इसलिए नेगेटिव को अट्रैक्ट करते हैं। अगर आप dipole को चेंज कर देते, उल्टा कर देते, जिसमें आप देख सकते हो कि आप ये पॉजिटिव चार्जेस जो है, ये पॉजिटिव चार्जेस जो है उसके पास मैंने पॉजिटिव को रखा है, तो उस पर जो लगने वाला फोर्स है वो ज़्यादा मैग्नीट्यूड में लग रहा है, और ये नेगेटिव चार्ज पर जो लगने वाला फोर्स है वो कम मैग्नीट्यूड का लग रहा है। और क्योंकि अब पॉजिटिव पॉजिटिव सामने सामने है तो वो दोनों एक दूसरे को रिपेल करेंगे, और आप देख सकते हो कि फोर्स अनइवन है। वहाँ पर क्या था, फोर्स सेम थे मैग्नीट्यूड में, यहाँ पर फोर्स अनइवन है। क्यों?
क्योंकि electric field जो है उसकी इंटेंसिटी चेंज हो रही है, है ना। यहाँ पर इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा है इसलिए फोर्स बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर इंटेंसिटी कम है तो फोर्स और कम है। और अगर इसे हम प्ले करेंगे, ध्यान से देखना, तो ये मूव करता है from higher to lower electric field के साइड। समझ में आया बच्चों? Fine. So this is behaviour of a dipole in a non uniform electric field. तो इसकी नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, you will find out these notes in the description box below. Don't forget to like, subscribe and share this video because sharing is caring.
When you got what you want.